Hello everyone, welcome to the BUSY webinar. My name is Suraj. आज हम top features to easy accountant activities इस webinar का सब्जेक्ट को लेके डिस्कशन करेंगे। आज का इस टॉपिक बहुत यूजफुल है अकाउंटेंट्स के लिए। अगर किसी कंपनी में अकाउंटेंट्स रहेगा उनके लिए ये एक्टिविटी करने के लिए ये सारे फीचर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम पीपीटी का प्रेजेंटेशन ओवर ओवरव्यू करेंगे। उसमें से हम क्या-क्या फीचर्स Accountant activities के लिए चाहिए उसके रिगार्डिंग हम डिस्कशन करते। फाइनली हम प्रैक्टिकल सेशन को देखेंगे। अगर आपके लिए कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेरी है, पूछना है तो question and answer Q and A पे आप लिख सकते हो। एंड ऑफ दिस सेशन मैं उस क्वेश्चंस के लिए मैं जवाब दूंगी। आइए हम शुरू करेंगे webinar को। Accounting, so the systematic way of entering the transaction, इसको हम कहते हैं accounting. Accounting में बहुत सारे फीचर्स तो BUSY में है, लेकिन Accountant के लिए क्या-क्या फीचर्स काफी यूजफुल है इसके रिगार्डिंग आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट पहला पॉइंट है Bill by Bill details. इस फीचर को लेके अगर आप किसी पार्टी को Bill by Bill एडजस्टमेंट करना है सेल्स और परचेस पे और पेमेंट एंड रिसिप्ट पे, तो आप कर सकते हो। Due bill adjustment, due bill manage कर सकते हो, ड्यू डेट मैनेज कर सकते हो। कोई भी पार्टी उनका आउटस्टैंडिंग स्टेटमेंट आपसे पूछेगा तो आपको outstanding statement bill by bill हिसाब से आप उनको ले दे सकते हो। So bill by bill details ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है accounting मैनेजमेंट पे। तो इस फीचर BUSY में आपको अवेलेबल है, तो आप इससे कर सकते हो। Credit Limit for Parties, ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर है। अगर किसी भी एक पार्टी सप्लायर हो, कस्टमर हो, उनके लिए Credit Limit अलोकेट करना है ताकि आपको रिपोर्ट मिलेगा कि किस पार्टी का Credit Limit एक्सीड हुआ है और किस पार्टी ने पे किया है, उसका रिपोर्ट आपको मिलेगा। अगर Credit Limit एक्सीड होने के बाद अगर आप बिल करें बिल करेंगे BUSY में तो आपको वार्निंग मैसेज अपीयर होगा। ये भी एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आपको मिलेगा।
और नेक्स्ट रिपोर्ट है हमारा budget on expenses. Budget, this is very important aspect है। अगर कोई भी इंडस्ट्री का बात करेंगे हम लोग, वहां पे financial year beginning April first first एक मीटिंग होता है, एनुअल एनुअल मीटिंग होता है, वहां पे डिसाइड होगा कि आज का इस फाइनेंशियल ईयर पे हम क्या एक्सपेंस के लिए, मतलब कंपनी के लिए क्या फंड हम बजट करना है, कितना यूटिलाइज करना है, किसके लिए क्या करना है, उसके लिए एक मीटिंग रहेगा। तो उस पे हम बजट अलोकेशन का चीज रहता है, तो हम BUSY में वो कर सकते हैं। अलग अलग एक्सपेंसेस के लिए अलग अलग बजट हम डिफाइन कर सकते हैं यहाँ पे। कॉस्ट सेंटर फॉर Accounts, ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर है। हम कॉस्ट सेंटर के लिए material centre wise cost centre, salesman wise cost cost centre, branch wise cost centre हम रख सकते हैं। Accounts के लिए हम कॉस्ट सेंटर को एनेबल करके और हमारा एक्सपेंस लेजर के वो सेटिंग्स पे हम कॉस्ट सेंटर एनेबल करके उस हिसाब से कॉस्ट सेंटर का रिपोर्ट हम देख सकते हैं। सो कॉस्ट सेंटर का रिपोर्ट आप हम रिपोर्ट को ले सकते हैं BUSY में। इसके बाद Party Dashboard, ये भी एक इंपॉर्टेंट Dashboard विंडो है। अगर हम ट्रांजैक्शन के समय पे कोई भी पार्टी का फुल हिस्ट्री देखना चाहेंगे, उनका प्रीवियस परचेस क्या है, प्रीवियस आउटस्टैंडिंग कितना है, क्या लिया था हमसे, सारा डिटेल्स हमारा स्क्रीन पे अपीयर होगा एक Dashboard के जैसे, वहां से हम उसको देख सकते हैं। सो, ये एक स्क्रीन है, मतलब एक Dashboard स्क्रीन है, हम इसको एनेबल कर सकते हैं हमारे रिक्वायरमेंट के अनुसार। हम क्या-क्या चाहिए उस पर्टिकुलर फीचर्स को हम एनेबल कर सकते हैं। बैंक Reconciliation फीचर, ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल है accounting में। अगर हमारा बैलेंस मैच नहीं हो रहा है बैंक स्टेटमेंट के साथ, BUSY सॉफ्टवेयर का बैलेंस अलग शो हो रहा है, बैंक स्टेटमेंट का बैलेंस अलग शो हो रहा है, तो उन दोनों में डिफरेंस को हम मिसमैच को ढूंढने के लिए बैंक Reconciliation स्टेप को हम फॉलो करना पड़ता है। यहाँ पे BUSY में बैंक Reconciliation हम कर सकते हैं और इससे हमारा मिसमैच को हम देख सकते हैं। PDC Cheque transaction के लिए हम PDC मैनेजमेंट एक यूटिलिटी दिया हुआ है। यहाँ पे आप post dated cheques as well as regular cheques दोनों आप मैनेज कर सकते हैं। तो PDC Cheque को रेगुलराइज भी कर सकते हैं, एक यूटिलिटी हमने दिया है, सो उस यूटिलिटी पे आप रेगुलराइजेशन कर सकते हैं। Cheque Printing, ये भी इंपॉर्टेंट यूटिलिटी है। अगर हम BUSY सॉफ्टवेयर से खुद चेक को प्रिंट करना चाहते हैं तो डायरेक्टली सॉफ्टवेयर में एक यूटिलिटी है, वहां से आप चेक को प्रिंट कर सकते हैं। अलग अलग बैंक के लिए अलग अलग चेक फॉर्मेट आप डिजाइन कर रख, करके रख सकते हैं, कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं और उस हिसाब से आपका चेक प्रिंट होगा।
Depreciation, ये भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है accounting में। एवरी ईयर हमारा कंपनी का फिक्स्ड एसेट्स का वैल्यू डिप्रिशिएट हो, हो जाएगा as per the company act और as per the income tax act rule. इसके अनुसार डिप्रिशिएट होता है हमारा फिक्स्ड एसेट्स का वैल्यू। BUSY में Depreciation दोनों तरीके से होता है, company act as well as income tax act. अगर BUSY से हम जर्नल वाउचर को पोस्ट करना चाहते हैं, वहां से डायरेक्ट शॉर्टकट की है F4 करके, उसको प्रेस करने से हमारा जर्नल वाउचर ऑटो पोस्ट होगा। ये आपका balance sheet and respected final result पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। सब लेजर मैनेजमेंट, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है आज के आज के इंडस्ट्री, फाइनेंशियल इंडस्ट्री में। तो यहाँ यहाँ पे क्या होता है, मान लीजिए एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री है, उनका head office and branch office दोनों है। सो वहां पे हम परचेस कर रहा है हेड ऑफिस से as well as branch office से, लेकिन हम लेजर रिपोर्ट लेना चाहेंगे जनरल लेजर के हिसाब से। वहां पे हम जनरल लेजर मतलब हेड ऑफिस के लेजर ले लेंगे, तब Sub Ledger मतलब ब्रांच का रिपोर्ट भी उस लेजर स्टेटमेंट पे आ जाएगा। अगर हम ब्रांच का अलग से रिपोर्ट लेना है तो Sub Ledger रिपोर्ट हम लेंगे, तो वहां से हम सिर्फ ब्रांच का रिपोर्ट ले सकते हैं। तो ये sub ledger as well as general ledger दोनों हम खुद BUSY में कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। नेक्स्ट है Multi Currency. So multi currency बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम कोई भी चीज इंपोर्ट कर रहे हैं, दूसरे कंट्री से हम ले रहे हैं, तो वो जो डॉलर में आ जाएगा, पाउंड में आ जाएगा, किसी और कंट्री का करेंसी में हम इंपोर्ट करेंगे, मतलब वो परचेस करेंगे, तभी वो BUSY सॉफ्टवेयर में Multi Currency का यूटिलिटी है, फीचर है। ये फीचर आपको हेल्प करेगा करेंसी कन्वर्शन के लिए, मतलब डॉलर से रुपीस में कन्वर्ट होगा, अगर रुपीस में डॉलर में कन्वर्शन चाहिए तो हो तो हो जाएगा। इसके हिसाब से हमारा forex gain, forex loss voucher भी BUSY से पोस्ट कर सकते हैं। तो Multi Currency भी BUSY से हम कर सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे transactions related features, that is sales and purchase type. सबसे पहले हम सबको पता है सेल्स और परचेज में टू टाइप्स ऑफ ट्रांजैक्शन होता है जीएसटी पे, local transaction and central transaction, दोनों हम इसमें कर सकते हैं। अगर लोकल करते हैं ऑटोमेटिकली सीजीएसटी एसजीएसटी वहां वहां पे पोस्ट होता है, टैक्स पोस्ट होता है। सेंट्रल करेंगे तो आईजीएसटी ऑटोमेटिकली चार्ज होता है। सारे टैक्स मास्टर का लेजर्स BUSY में ऑटो क्रिएटेड है, हम कोई मैनुअल क्रिएशन का नीड नहीं है हमारे तरफ से, तो ऑटोमेटिकली टैक्स मास्टर्स क्रिएट होता है।
और आइटम वाइज टैक्स कैलकुलेशन का भी प्रोविजन है यहाँ पे, और वाउचर वाइज टैक्स कैलकुलेशन भी होगा। अगर आइटम वाइज टैक्स कैलकुलेशन मतलब ईच एंड एवरी आइटम हम सेलेक्ट करके बिल करेंगे, वहाँ पे अप्लाई होता है जीएसटी। अगर वाउचर लेवल पे करना है वो भी कर सकता है। वाउचर लेवल के अलावा अगर हम वहाँ पे हम F4 का शॉर्टकट की प्रेस करते हैं तो अपने आप जीएसटी कैलकुलेट होता है। इसके अलावा अगर हम बिल सनड्राई में freight charges, forwarding charges, labour charges, any other charges हम वहाँ पे डालना है तो वो भी हम डाल के बिल बना सकते हैं। और F4 की is the shortcut key to apply the GST in Busy. ये तो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की है F4 की, इसको हम यूज करते हुए हमारा जीएसटी को अप्लाई कर सकते हैं कोई भी बिल पे। नेक्स्ट स्लाइड में रिपोर्ट्स के बारे में हम समझेंगे क्या क्या रिपोर्ट यहाँ पे हम दिया हुआ है। सबसे पहले balance sheet report. So balance sheet report को आप लेके आपका बिजनेस का हेल्थ आप चेक कर सकते हैं, बिजनेस का स्टेटस आप जान सकते हैं, लायबिलिटीज कितना है, असेट्स कितना है, सारे आप जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट भी यहाँ पे मिलेगा, आपका नेट प्रॉफिट कितना है, ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, नेट लॉस लॉस कितना है, तो यहाँ से आप जान सकते हैं। पेमेंट एंड रिसिप्ट अकाउंट का भी रिपोर्ट यहाँ पे है, payment cash in cash out कितना हुआ है ये भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, इस रिपोर्ट को भी यहाँ से आप रिपोर्ट सेक्शन से देख सकता है। ट्रायल बैलेंस रिपोर्ट है, सारे लेजर का एक क्यूमुलेटिव बैलेंसेस को आप व्यू कर सकते हैं। लेजर का ओपनिंग मतलब क्लोजिंग बैलेंस कितना है, डेबिट क्रेडिट आप ट्रायल बैलेंस से देख सकते हैं। किसी एक पर्टिकुलर लेजर का अकाउंट लेजर स्टेटमेंट आप देख सकेंगे, नहीं तो ग्रुप ऑफ लेजर का भी देख सकता है, और किसी एक ऑल पर्टिकुलर लेजर्स का भी आप देख सकता है। लेजर स्टेटमेंट आप व्यू भी कर सकते हैं, एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, एक्सेल, पीडीएफ और गूगल शीट्स में किसी भी टेम्पलेट में आप एक्सपोर्ट करके पार्टी को मेल भी BUSY से कर सकते हैं। बुक्स आपको मिलेगा day wise, party wise, cash और बैंक बुक वाइज आपको बुक्स ऑफ रिपोर्ट मिलेगा। Day book, party day book, cash book, bank book, सब कुछ आप यहाँ से ले सकते हैं। Accounting रजिस्टर, अगर accounting related कोई भी आपको रिपोर्ट चाहिए, सेल्स रजिस्टर होगा, परचेस रजिस्टर होगा और सेल्स रिटर्न रजिस्टर होगा, कोई भी होगा, पेमेंट रजिस्टर होगा, तो सारे आपको accounting रजिस्टर में, accounting बुक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ले सकते हैं। Accounting एक्टिविटी रिपोर्ट, कोई भी पर्टिकुलर लेजर का एक्टिविटी देखना है, उन्होंने कितना सेल हमसे लिया है, हमसे क्या गुड्स खरीद लिया है और कितना पेमेंट किया है, क्या स्टेटस है, उनका सारे एक्टिविटी सिर्फ एक ही रिपोर्ट पे आपको मिलेगा। अकाउंट समर भी, समरी रिपोर्ट भी आप देख सकते हो, अकाउंट समरी रिपोर्ट ये भी मिलेगा।
आउटस्टैंडिंग एनालिसिस भी कर सकते हो, outstanding bill wise outstanding, ageing wise outstanding और पार्टी वाइज आउटस्टैंडिंग। सो सारे यहाँ पे देख सकते हो। आउटस्टैंडिंग एनालिसिस आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज, चीज ये है, यहाँ पे मल्टीपल टाइप ऑफ रिपोर्ट हमने दिया हुआ है, bill wise, ageing wise, outstanding, party wise, सारे आप देख सकते हो। Depreciation chart, so as per the IT act rule as well as company act rule, दोनों के हिसाब से आप Depreciation चार्ट को समराइज कर सकते हो यहाँ पे। और एमआईएस रिपोर्ट, ये भी आप देख सकते हो। यहाँ पे आप cash flow, fund flow, ratio analysis, budget variance, इसके बाद आप प्रॉफिटेबिलिटी भी देख सकते हो, bill wise profit, item wise profit, party wise profit, so material centre wise profit, sales mine wise profit, सारे प्रॉफिट रिपोर्ट एमआईएस रिपोर्ट पे आपको मिलेगा। अगर हम जीएसटीएन एंड एचएसएन वैलिडेशन का बात करते हैं तो दोनों इंपॉर्टेंट है जीएसटी में। अगर हम जीएसटी रिटर्न फाइल करते हैं और ई वे बिल, ई इनवॉइसिंग राइज करते हैं, वहां पे दोनों इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि अगर हमारा डेटा इनवैलिड रहेगा जीएसटीएन और एचएसएन का, हमारा काम खत्म नहीं होगा, कंप्लीट नहीं होगा, एरर आ जाएगा। तो इसीलिए हम BUSY, BUSY के अंदर ही वैलिडेशन का यूटिलिटी दिया हुआ है। इसको आप यूज करके पार्टी का जीएसटीएन स्टेटस को जान सकते हो। अगर ये जीएसटीएन नंबर वैलिड है क्या, इनवैलिड है क्या, वहां से आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा। पार्टी का लेजर क्रिएशन भी जीएसटीएन नंबर को यूज करके आप क्रिएट कर सकते हो। अगर जीएसटी नंबर आपको पता है तो वहां पे जीएसटी नंबर डाल के पार्टी का लेजर अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हैं। इससे क्या होगा, डेटा का एक्यूरेसी भी ज्यादा, ज्यादा रहता है और आपका काम भी तुरंत खत्म होगा। Validate GSTN number single and multiple, इस यूटिलिटी को लेके अगर आपका डेटाबेस में कितना लेजर अकाउंट आपने क्रिएट किया हुआ है, सारा सारा लेजर अकाउंट का जीएसटीएन नंबर एक साथ वैलिडेट कर सकते हैं मल्टीपल मोड से। अगर आपको सिंगल करना है वो भी हम कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर से ही आपका काम हो जाएगा। Check party return filing status, अगर हम जीएसटी पोर्टल में जाके पार्टी का रिटर्न फाइलिंग जाने के कोई आ, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, तो BUSY सॉफ्टवेयर से ही आपका काम हो जाएगा। पार्टी का क्या रिटर्न स्टेटस है, जीएसटीआर वन उन्होंने फाइल किया है क्या, जीएसटीआर थ्री भी उन्होंने फाइल किया है क्या, ये भी हम सॉफ्टवेयर से ही जान सकते हैं।
अगर हम एचएसएन का बात करते हैं तो एचएसएन कोड हम पर्टिकुलर डिस्क्रिप्शन से हम सर्च कर सकते हैं और हम एचएसएन कोड का स्टार्टिंग एक डिजिट, दो, दो डिजिट इसको डाल के भी हम सर्च कर सकते हैं। और वैलिडेशन का फीचर भी हम दिया हुआ है एचएसएन के लिए। अगर आप सिंगल और मल्टीपल एचएसएन को वैलिडेट कर सकते हो। मान लीजिए आपका सॉफ्टवेयर में हजार आइटम है, हजार आइटम में किस किस एचएसएन कोड में गलत है, इनवैलिड है, वो आप ढूँढने के बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए अगर आप multiple validation of HSN utility use करते हो तो ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर बताएगा कि इस जीएस इस एचएसएन कोड गलत है करके। फाइनली उसको आप करेक्शन करने के लिए बहुत आसान होगा। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे जीएसटी क्वेरीज एंड यूटिलिटीज के बारे में। जीएसटी क्वेरी मतलब क्या होता है, एक शॉर्टकट की है, उसको आप यूज करके किसी भी एक जीएसटीएन नंबर आपका डेटाबेस में ढूंढ सकते हो। मान लीजिए एक जीएसटीएन नंबर है, वो जीएसटी नंबर का कस्टमर नेम आपको नहीं मिल रहा है, किसी और लेजर अकाउंट के साथ कनेक्टेड है, वो आपको नहीं मिल रहा है, लेकिन आपको याद है कि वो जीएसटी नंबर आपने एंटर किया है BUSY में, तब आप क्या करना है, क्वेरी को यूज करके जीएसटी नंबर सर्च कर सकते हो, तभी आपको पता चलेगा इस जीएसटी नंबर किस पार्टी के नाम पे सेव हो चुका है। और अगर एचएसएन कोड का भी आप सर्च करना है, मान लीजिए किसी एक प्रोडक्ट पे उस एचएसएन कोड आपने लगा के रखा है, लेकिन आपको याद नहीं है कौन सा प्रोडक्ट है करके, उसको आप चेक करना है तो क्वेरी को यूज कीजिए, ऑल्ट क्यू है शॉर्टकट, वहाँ से आप ढूंढ सकते हो ये एचएसएन कोड किस प्रोडक्ट में सेव हुआ है करके। अगर आप एचएसएन डिस्क्रिप्शन को अपडेट करना है बल्क में, वो भी हो जाएगा। किसी एक पर्टिकुलर आइटम ग्रुप के लिए एचएसएन को अपडेट करना है तो वो भी within the fraction of second आप अपडेट कर सकते हैं। आरसीएम पेएबल का कंसोलिडेट एंट्री को आप पोस्ट करना है, मतलब जर्नल को पास करना है, ये भी BUSY से आप आसानी से कर सकते हो। कोई भी पार्टी से अगर आप आरसीएम सर्विस लेते हो अनरजिस्टर्ड पार्टी से, इस कंडीशन पे आरसीएम तो अप्लाई होगा। वहाँ पे हम जर्नल वाउचर पास करना पड़ता है उस आरसीएम, क्योंकि वो हमारा आरसीएम का पेमेंट हम रिवर्स ले सकते हैं, मतलब इनपुट ले सकते हैं। तो इसीलिए हम पोस्ट करना है जर्नल वाउचर, तो वो जर्नल वाउचर हम बहुत आसानी से F4 press करके कर सकते हैं। और हमारा एक यूटिलिटी है check post consolidate RCM payable, इसको हम यूज कर लिया तो हमारा ये आरसीएम का पेमेंट जीएसटी समरी में रिफ्लेक्ट हो जाएगा।
Cheque post tax on advance receipt, अगर हम किसी से एडवांस पेमेंट लेते हो तब उस पार्टी को इस मंथ पे कोई भी जीएसटी का इनवॉइस नहीं हुआ है, उनको हम बिल नहीं किया है, तब वो एडवांस पेमेंट पे जीएसटी हम गवर्नमेंट को गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है। मान लीजिए हम हजार रुपया एडवांस लिया है, वन एटी रुपीज जीएसटी कलेक्ट किया है, लेकिन इस मंथ पे कोई भी जीएस मतलब उनको कोई सेल नहीं किया है हम लोग, तो वन एटी रुपीज हम गवर्नमेंट को जीएसटी पे करना पड़ेगा। इसका कैलकुलेशन भी यहाँ से हम कर सकते हैं। अगर हम एडजस्टेबल अगेंस्ट एडवांस और टैक्स एडजस्टमेंट करना है, इनपुट आउटपुट एडजस्टमेंट करना है, कोई भी पेमेंट का एडजस्टमेंट करना है, ये भी हम यूटिलिटीज को यूज करके कर सकते हैं। आइए हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे जीएसटीआर Reconciliation के बारे में। जीएसटीआर Reconciliation सबसे पहले मंथली क्वार्टरली मैनर पे हम BUSY में कर सकते हैं। नॉर्मली हम ऑटोमेटिक Reconciliation का ज्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि automatic reconciliation very advance powerful utility है। इस यूटिलिटी को लेके आप जीएसटीआर पोर्टल का डेटा डायरेक्टली सॉफ्टवेयर में डाउनलोड करके रिकंसाइल कर सकते हो। पार्टी वाइज Reconciliation अवेलेबल है, वाउचर वाइज Reconciliation अवेलेबल है, तो आप जीएसटीआर 1, जीएसटीआर 3B सारे आप यहाँ पे रिकंसाइल कर सकते हो। ये दोनों ऑटोमेटिक प्रोसेस है, डाउनलोडिंग भी ऑटोमेटिक है, रिकंसाइल भी ऑटोमेटिक ही हो जाएगा। यहाँ से आपको अंडरस्टैंड कर सकता है किस बिल पे आपका वैल्यू मिसमैच है। पोर्टल के डेटा के साथ BUSY का डेटा मैच नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है, क्या मिसमैच आ रहा है, किस बिल पे आ रहा है, सारे चीज यहाँ पे आप देख सकते हो। कंपेयर भी कर सकता है सेल्स जीएसटीआर 1, जीएसटीआर 3B, सारे यहाँ पे आप कंपैरिजन भी कर सकते हो एक ही रिपोर्ट पे। अगर हम मंथली आईटीसी टैगिंग का बात करते हैं, ये जो आपको आज का दिन बहुत काफी पॉपुलर है, काफी इंपॉर्टेंट भी है। मान लीजिए आज का मंथ कोई भी बिल आपको आईटीसी मिल गया है, परचेज बिल, अगर वो आईटीसी का स्टेटस आप BUSY में अपडेट कर सकते हैं as per the GSTR two A statement. तो हम सबको पता है टू ए टू बी ये तो प्री पॉपुलेटेड स्टेटमेंट है, जीएसटीआर डिपार्टमेंट पोर्टल से BUSY में ऑटो डाउनलोड होगा। डाउनलोड करने के बाद उस डेटा के अनुसार BUSY सॉफ्टवेयर पे आप अपडेट कर सकते हैं, मंथली आईटीसी टैगिंग टैग कर सकते हैं। टैगिंग करने से क्या होगा, आपका आईटीसी के अमाउंट पे एक्यूरेसी रहता है, आईटीसी समरी में एक्यूरेसी रहता है और एंड ऑफ द डे आपको देख सकता है किस बिल पे आईटीसी मिला है, किस बिल पे आईटीसी नहीं मिला है। और आईटीसी टैगिंग के अनुसार आपको आईटीसी क्लेम रजिस्टर भी जनरेट हो जाएगा अपने आप, और यहाँ पे रिपोर्ट भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
GST summary and GST report 3B report भी आप आईटीसी टैगिंग देख सकते हो। जीएसटी समरी में भी रिफ्लेक्ट होता है। अगर कोई भी आईटीसी टैगिंग हम करते हैं, उस आईटीसी टैगिंग का reflection GST summary report, GSTR 3B report में भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा एक एडवांस फीचर और भी हम दिया हुआ है कि अगर कोई भी पर्टिकुलर पार्टी का लेजर अकाउंट और ट्रांजैक्शन पे, परचेस रजिस्टर पे, बिल पेएबल रिपोर्ट पे अगर आप आईटीसी का स्टेटस जानना है, F6 press, F6 की प्रेस करके आप देख सकते हो। वहां पे आपको 2A status, 2B status, filing status, GSTR 3, ITC status सब कुछ वहां पे आपको मिलेगा, स्क्रीन पे मिलेगा। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे ई वे बिल के बारे में। ई वे बिल जनरेशन एक वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप होता है सारे इंडस्ट्री में, क्योंकि हर रोज हमारा आउटवर्ड जाते रहेगा, ई वे बिल हम चढ़ाते रहना चाहिए। अगर ई वे बिल का प्रोसेस सिंपल है, फास्ट है सॉफ्टवेयर में, आप बहुत खुशी से काम कर सकते हो। BUSY सॉफ्टवेयर में हम ऐसा एक यूटिलिटी दिया हुआ है, विदाउट गोइंग टू पोर्टल आप सॉफ्टवेयर में ही ईवे चढ़ा सकते हैं। वो with in the fraction second आपको ईवे जनरेट होगा। जनरेशन करने के लिए आप क्या करना है, सबसे पहले जीएसपी रजिस्ट्रेशन हो तो कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ता है, वो तो एक सॉफ्टवेयर का कॉन्फ़िगरेशन है। उसके बाद BUSY से ऑटोमेटिक जनरेट होगा। हम यहाँ पे जेसन द्वारा ईवे जनरेट करने का यूटिलिटी दिया है, साथ साथ गवर्नमेंट ऑफलाइन द्वारा ऑफलाइन यूटिलिटी ऑफलाइन टेम्पलेट के द्वारा जनरेट करने के लिए सुविधा दिया हुआ है, साथ साथ ऑटोमेटिक डायरेक्ट जनरेशन भी यहाँ पे दिया दिया हुआ है। एरर चेकिंग टूल इसके अंदर रहता है, अगर कोई भी गल, गलत है, मिसमैच है डेटा पे, H S N, G S T N, UQC कोई कोई भी रहेगा, जीएसटीएन कुछ भी रहेगा, तो उसका रिगार्डिंग एरर चेकिंग टूल आपको बताएगा कि इस पर्टिकुलर इसमें एरर है, जीएसटीएन पे एरर है और डिस्टेंस पे एरर है, वो आपको वहां पे बताएगा। ई वे बिल नंबर ऑटोमेटिकली आपका BUSY का इनवॉइस में भी अपडेट हो जाएगा, हम मैनुअल कॉपी पेस्ट करने का रिक्वायरमेंट नहीं है। ई वे बिल का गवर्नमेंट टेम्पलेट के अनुसार प्रिंट BUSY से आ जाएगा। कैसे हम पोर्टल में जाके ई वे बिल बनाते हैं वैसा ही हम BUSY में वहां पे कैसे प्रिंट लेते हैं वैसा ही BUSY सॉफ्टवेयर से ही डायरेक्ट प्रिंट आ जाएगा। बल्क मोड का ऑप्शन दिया हुआ है, डायरेक्टली सॉफ्टवेयर से हम एक साथ मल्टीपल बिल्स का ईवे जनरेट कर सकते हैं, that is called bulk mode.
आगे हम डिस्कस करेंगे ई इनवॉइसिंग बारे में। ई इनवॉइसिंग भी पता है हम सबको, आने वाले अगस्त से लेके थ्रेशोल्ड लिमिट पाँच करोड़ हो रहा है, फिलहाल तो दस करोड़ है, तो कंपलसरी पाँच करोड़ से ऊपर कोई भी इंडस्ट्री रन हो रहा है सबको ई इनवॉइस कंपलसरी हो जाएगा। Auto generation of e invoicing in a single step, हमने सिंगल स्टेप्स सिंगल क्लिक से हम ई इनवॉइसिंग जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे एरर चेकिंग टूल यहाँ पे भी दिया हुआ है, अगर कोई भी सेक्शन में मिसमैच है यहाँ पे बताएगा। अगर हम ई वे बिल के साथ साथ ई इनवॉइसिंग लेना है, एक ही एक ही क्लिक पे दोनों आ जाएगा, ई वे इनवॉइसिंग दोनों जनरेट हो, हो जाएगा। यहाँ पे भी बल्क मोड का सुविधा है, बल्क मोड को लेके आप यहाँ से मल्टीपल बिल्स के लिए ई इनवॉइसिंग जनरेट कर सकते हैं। इसके साथ साथ कैंसलेशन भी सॉफ्टवेयर से हो जाएगा। कोई भी इनवॉइसिंग कैंसिल करना है तो आप डायरेक्टली बिल को कैंसिल कीजिए सॉफ्टवेयर में, तो ऑटोमेटिक ई इनवॉइसिंग भी कैंसिल हो जाएगा। यूजर लेवल कंट्रोल्स है, किस यूजर के लिए ई इनवॉइसिंग जनरेट का प्रोविजन चाहिए, किस यूजर के लिए अलो रखनी है वो हम रख सकते हैं, किस यूजर को नहीं चाहिए उसको हम रिस्ट्रिक्ट भी कर सकते हैं। आगे देखेंगे जीएसटी रिपोर्ट्स के बारे में। सबसे पहले Accountant अकाउंटिंग कर, कर, करने के लिए जीएसटी समरी रिपोर्ट, ये रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप समझ सकते हैं input GST, output GST, payable GST और आरसीएम का regarding input output adjustment, advance payment, सब कुछ यहाँ से आपको दिखेगा। यहाँ से डायरेक्टली F4 press करके रेलेवेंट जर्नल वाउचर आप पोस्ट कर सकते हो, whether it is input output adjustment, RCM adjustment, payment to government, और आप कुछ क्रॉस एडजस्टमेंट करना चाहते हैं, सब कुछ यहाँ से हो जाएगा। Automatic calculation adjustment by F4 की, डायरेक्ट F4 press करके हम रेलेवेंट जर्नल वाउचर को पोस्ट कर सकते हैं। जीएसटी रजिस्टर अपने आप BUSY सॉफ्टवेयर में आपको जनरेट हो जाएगा। आपके, आप यहाँ से जीएसटी रजिस्टर को देख सकते हैं, GSTR one, GSTR two, GSTR three भी सब कुछ यहाँ से मिलेगा। जीएसटी का अदर रिपोर्ट्स भी मिलेगा, HSN wise breakup summary, tax rate wise breakup summary, सब कुछ यहाँ से आप अदर रिपोर्ट्स में ले सकते हैं। ऑडिट रिपोर्ट भी है, यहाँ से आप देख सकते हो आपका डेटा पे कोई भी जीएसटी नंबर मिसमैच है क्या, कॉमन मिस्टेक है क्या, यूक्यूसी कोड कुछ नहीं डाला हुआ है क्या, टैक्स ऑडिट रिपोर्ट है, टैक्स क्लॉज 44 रिपोर्ट, यहाँ पे आप एक्सपेंडिचर एंड परचेज का समराइज कर सकते हो, ऑडिट कर सकते हो। तो जीएसटी ऑडिट रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ये देख सकते हो आगे स्लाइड में। ये तो जीएसटी का समरी का ओवरव्यू है। यहाँ पे समरी रिपोर्ट इस तरीके से आएगा। इनपुट जीएसटी मतलब परचेज का जीएसटी है, आउटपुट जीएसटी ये हमारा कलेक्टेड जीएसटी है, आउटपुट जीएसटी ऑन आरसीएम कितना है, टैक्स कैलकुलेशन, सो यहाँ पे जीएसटी पेएबल भी शो होगा, tax payable with payment details भी आता है।
सो सब कुछ इस तरीके से जीएसटी समरी में आपको एक अच्छे तरीके से आपको अंडरस्टैंडेबल रिपोर्ट आपको BUSY सॉफ्टवेयर में मिलेगा। यहाँ से F4 press करके आपका रेलेवेंट जेवी को पास कर सकते हो। सो, ये रिपोर्ट है टैक्स ऑडिट रिपोर्ट क्लास 44। यहाँ पे आपको total amount, exempted amount, composition का कितना परचेज हुआ है, रजिस्टर्ड से डीलर से कितना हुआ है, टोटल पेमेंट कितना किया हुआ है, अनरजिस्टर्ड डीलर से कितना परचेज किया है, नोशनल अमाउंट कितना है, लेजर बैलेंस कितना है, जीएसटी एप्लीकेबल कितना है, नॉट एप्लीकेबल कितना है, सारा लेजर का इन डिटेल रिपोर्ट यहाँ पे आपको ऑडिट कर सकते हैं। इन डिटेल समरी व्यू से आप यहाँ से ऑडिट कर सकते हो। अगर कोई भी मिसमैच है नोशनल अमाउंट कॉलम में आपको मिसमैच तो दिखेगा। नोशनल एंड लेजर बैलेंस दोनों सेम रहना चाहिए। अगर notional and ledger balance same नहीं रहेगा वहां पे आपको मिसमैच दिखेगा। आगे स्लाइड में हम जीएसटी ई रिटर्न फाइलिंग का रिलेटेड क्या क्या चीज आपको इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम देखेंगे। सबसे पहले direct uploading, end of the month आपको जीएसटी रिटर्न तो फाइल करना ही करना है। तो जीएसटीआर 1, जीएसटीआर 3B डायरेक्ट, मतलब जीएसटीआर 1 तो डायरेक्ट अपलोडिंग प्रोविजन है, 3B के लिए जेसन अपलोडिंग प्रोविजन है। तो जीएसटीआर 1 अगर आप जेसन फॉर्मेट पे करना चाहेंगे वो भी हो जाएगा, सीएसवी फाइल में भी कर सकते हो एज पर गवर्नमेंट टेम्पलेट। अगर किसी इंडस्ट्री लेवल पे बेसिक एडिशन का सॉफ्टवेयर यूज करते हैं वहां पे as per government template utility को यूज करके हम फाइलिंग कर सकते हैं। प्लेन एक्सेल वे, प्लेन एक्सेल में भी आप जीएसटी रिपोर्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। So multiple way of GST return filing BUSY में हम दिया हुआ है। इसके साथ साथ एरर चेकिंग टूल यहाँ पे भी है। अगर जीएसटी रिटर्न पे कोई भी मिसमैच रहेगा वो जो आपको एरर चेकिंग टूल में दिख जाएगा। आईएफएफ रिटर्न है, quarterly return, return monthly payment. अगर किसी ने क्यूआरएमपी सिस्टम पे उन्होंने जीएसटी नंबर लिया है तभी B to B transaction details उन्होंने मंथली फाइल करना पड़ेगा और बाकी सारे ट्रांजैक्शन तो क्वार्टरली फाइलिंग करेंगे। अगर BUSY से वो आईएफएफ रिटर्न करना है तो डायरेक्टली यहाँ से आईएफएफ रिटर्न वो कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट है टीडीएस टीसीएस मैनेजमेंट। अगर हम टीडीएस एंड टीसीएस का सारे सेक्शंस को हम BUSY में लेके बिलिंग और हम अकाउंटिंग कर सकते हैं। टीडीएस होन Expenses को हम 194 क्यू सेक्शन यहाँ पे इंट्रोड्यूस मतलब यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अनुसार BUSY सॉफ्टवेयर आपको ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करेगा। कोई भी एक पर्टिकुलर लेजर के साथ हमारा ट्रांजैक्शन 50 लाख से ऊपर चला गया है, वहां पे 0.1% का टीडीएस ऑटो कैलकुलेट होगा।
इसी तरह हम टीसीएस का सेक्शन यहाँ पे 206C1H भी दिया हुआ है। अगर किसी एक पर्टिकुलर पार्टी को हम 50 लाख से ऊपर सेल किया है, यहाँ पे टीसीएस कलेक्ट करेंगे करेंगे। 0.1 परसेंटेज ऑटो चार्ज होगा। Pre defined categories automatic create हो जाएगा BUSY में, हम कोई मैनुअल क्रिएशन करने का जरूरत नहीं है। टीडीएस एंड टीसीएस टीसीएस का relevant ledgers categories pre defined automatically create हो जाएगा। Form 26Q annexure, form 27Q annexure of TCS सारे BUSY में अवेलेबल है, हम इसको प्रिंट ले सकते हैं और यहाँ से डायरेक्टली हम ETDS and ETCS को फाइलिंग भी कर सकते हैं। अदर इंपॉर्टेंट फीचर्स, यहाँ पे audit trail and user activity log ये काफी पॉपुलर फीचर है। As per the MCA guidelines audit trail is compulsory after April first. April first से लेके ऑडिट ट्रायल कंपलसरी हो चुका है, ये तो BUSY में हम दिया हुआ है। यूजर एक्टिविटी लॉग को यूज करके आप यूजर को कैप्चर कर सकते हैं, उन्होंने क्या क्या एक्टिविटी किया है। वाउचर ऑडिटिंग फीचर दिया हुआ है ऑडिटर्स के लिए। अगर किसी कंपनी में ऑडिटर ने वाउचर ऑडिटिंग कर लिया है, वो डेटा ऑडिट कर लिया है, किसी सब यूजर और any other except admin user वो डेटा डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं। वाउचर एप्लीकेशन का भी प्रोविजन है। अगर हम लास्ट मंथ का डेटा एंट्री और ट्रांजैक्शन एंट्री करंट मंथ पे डुप्लीकेट करना चाहेंगे, वो जो डेट तो बदलना है, बाकी सारे information same as it is रहना चाहिए, तब सारे बिल को हम रेप्लिकेट कर सकते हैं। ग्लोबल सर्च क्वेरी है, अगर कोई भी पार्टी का मोबाइल नंबर को यूज करके हम सर्च कर सकते हैं, उनका हिस्ट्री सर्च कर सकते हैं, लास्ट डिटेल्स को सर्च कर सकते हैं। Date wise GST rate HSN code को फिक्स कर सकते हैं। लास्ट लास्ट टाइम जीएसटी 12% थे, लेकिन करंटली द जीएसटी 18% हो गया है। एक ही सिंगल प्रोडक्ट पे दोनों जीएसटी हम सेट कर सकते हैं, वो जो डेट के अनुसार सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली जीएसटी को अप्लाई करते हैं। इसी जैसे एचएसएन कोड भी हो जाएगा। डेटा फ्रीजिंग, डेटा फ्रीजिंग मतलब अगर हमारा ऑडिटर और Accountant और सीए किसी ने डेटा को ऑडिट करके डेटा फ्रीज कर देंगे, किसी any other user they can not disturb the database. अगर वो पर्टिकुलर डेटा एंटर करने के लिए कोशिश करेंगे उस पर्टिकुलर डेट रेंज पे, तब उनको एक वार्निंग मिलेगा, वो अलो नहीं करेगा। एक इसको हम कहते हैं डेटा फ्रीजिंग और data locking. Electronic cash and credit ledger का बैलेंस हम BUSY सॉफ्टवेयर से डायरेक्टली देख सकते हैं, पोर्टल में जाके देखने का जरूरत नहीं है, तो यह हमारा ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर में मिलेगा। Data export and import from Excel, अगर हमारे पास कोई भी टेम्पलेट है तो उस टेम्पलेट को हम डायरेक्टली BUSY में इंपोर्ट कर सकते हैं एक्सेल के द्वारा। अगर मान लीजिए अलग अलग कस्टमर्स और अलग अलग क्लाइंट्स अलग अलग तरीके से टेम्पलेट रखेंगे, वो भी BUSY में इंपोर्ट हो जाएगा।
सारे रिपोर्ट यहाँ पे कॉन्फ़िगर है बिजी में, तो वो जो स्टैंडर्ड रिपोर्ट बाय डिफॉल्ट मिलेगा। इसके साथ साथ अगर कोई भी रिपोर्ट कॉन्फ़िगर करना है, कस्टम कॉलम, कॉलमनार रजिस्टर करके दो यूटिलिटी है, पावरफुल यूटिलिटी है, उसको आप यूज करके कोई भी फॉर्मेट को डिजाइन कर सकते हैं, रिपोर्ट को भी डिजाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा हम यहाँ पे अदर इंपॉर्टेंट फीचर में search, sort, filter, summarise data in any report. कोई भी रिपोर्ट में आप सर्चिंग, सॉर्टिंग, फिल्टरिंग, समराइजिंग कर सकते हो, सबके लिए ऑप्शन है। Auto data backup on Google Drive, आज के दिन डेटा बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका डेटा नो वरी, आपका डेटा गूगल ड्राइव में, आपका खुद का गूगल अकाउंट का गूगल ड्राइव में सेव होता है। यहाँ पे कोई भी वायरस अटैक कोई भी होने का चांसेस नहीं है। अगर कुछ भी होगा आपका डेटा इजीली रिकवर कर सकते हैं, डेटा को हम रिस्टोर कर सकते हैं। कनेक्टिविटी विथ गूगल ड्राइव, ये भी एक पॉपुलर यूटिलिटी है आज का दिन। गूगल ड्राइव, हम मोबाइल फोन पे गूगल ड्राइव को इंस्टॉल कर सकते हैं और आप बिजी से कोई भी रिपोर्ट गूगल ड्राइव पे एक्सपोर्ट करेंगे वो मोबाइल में व्यू हो जाएगा। गूगल शीट भी कनेक्टिविटी में गूगल शीट भी इंक्लूडेड है, कोई भी रिपोर्ट है वो एक्सेल गूगल शीट में एक्सपोर्ट होता है। डिजिटल सिग्नेचर बिजी के साथ हम दिया हुआ है, इंटीग्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर करने से अगर कोई भी रिपोर्ट आप इनवॉइस एक्सपोर्ट करते हैं पीडीएफ में, सिग्नेचर प्रिंट होके आएगा, डिजिटली अप्रूव्ड सिग्नेचर प्रिंट होके आएगा। इंटरेस्ट कैलकुलेशन भी यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। अगर कोई भी पार्टी के लिए हम क्रेडिट दिया है, Credit Limit दिया है, उनका एक्सीड हुआ है Credit Limit, उसी पे हम इंटरेस्ट को कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर किसी पार्टी के लिए और लेजर के लिए हम लोन, लोन दिया है, वो लोन के लिए हम इंटरेस्ट को चार्ज कर सकते हैं। स्प्लिट वाउचर का सुविधा है, मल्टीपल फाइनेंशियल ईयर है डेटा पे, उस पे हम किसी एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर को स्प्लिट कर सकें। बल्क पेमेंट एंड रिसिप्ट का प्रोविजन है, एक पर्टिकुलर सिंगल स्क्रीन में हम पेमेंट, मल्टीपल पेमेंट्स और मल्टीपल रिसिप्ट्स चढ़ा सकते हैं। अलग-अलग पोस्ट करने से ज्यादा टाइम आपको चला जाएगा वहां पे, लेकिन बल्क में करने से आपका काम तुरंत कंप्लीट कर सकते हैं। मल्टी कंपनी रिजल्ट्स, आपके पास दो कंपनी है, कंपनी ए कंपनी बी, दोनों एक ही पैन में चल रहा है, मल्टीपल जीएसटीएन नंबर है, लेकिन दोनों पान नंबर तो एक ही है, एक ही ओनर का है, तो एक ही सॉफ्टवेयर में मल्टीपल कंपनी है, फिर भी हम मल्टी कंपनी रिजल्ट्स देख सकते हैं। दोनों को मर्ज करके balance sheet, trial balance, outstanding सारे हम कंपेयर कर सकते हैं, मतलब मर्ज करके देख सकते हैं।
अनमूव्ड Accounts का लिस्ट हम यहाँ से देख सकते हैं, किस अकाउंट हमारे साथ बिजनेस नहीं कर रहा है उनका डिटेल्स यहाँ से हम देख सकते हैं। साथ साथ हम मोबाइल ऐप का प्रोविजन है बिजी में, मोबाइल ऐप से हम बाहर से इनवॉइस चढ़ा सकते हैं, रिसिप्ट चढ़ा सकते हैं। सारे रिपोर्ट आपका मोबाइल फोन पे रहेगा, any time you can access it as per your requirement. Multiple reports है वहां पे। साथ साथ आप ट्रांजैक्शन का पोस्टिंग करेंगे, वो ट्रांजैक्शन बिजी में सिंक हो जाएगा। ये एक क्लाउड मोबाइल एप्लीकेशन है। आइए हम प्रैक्टिकल डेमो देखेंगे। सो प्रैक्टिकल में सबसे पहले हम देखेंगे रिपोर्ट्स के बारे में। बिजी में क्या-क्या रिपोर्ट्स आता है हम एक बार ओवरव्यू करेंगे। सबसे पहले final result, balance sheet report पे मल्टीपल व्यू दिया हुआ है, horizontal, vertical, configurable. Horizontal view इस तरीके से आएगा, डेट रेंज के अनुसार यहाँ पे आप ले सकते हो और multiple type of interactive filtering available है। आपके, आपके लिए क्या-क्या ऑप्शंस यहाँ पे चाहिए, इसको यस करेंगे वो वाला वैल्यूज यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। सो, इस तरीके से आपको बैलेंस शीट का व्यू होगा। तो वर्टिकल फॉर्मेट आपको इसके लिए इस तरह, इस तरह आ जाएगा। देखिए, source of fund, profit of the period, capital account, capital, duties and taxes, सब कुछ यहाँ पे इस तरीके से आपको बैलेंस शीट में आएगा। कॉन्फ़िगरेबल फॉर्मेट यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगर कर सकते हो, ऑप्शन दिया हुआ है कॉन्फ़िगर करने के लिए, यहाँ से आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। Final result configuration, balance sheet as well as profit and loss का फॉर्मेट यहाँ पे आप बना सकते हैं as per the international financial report standards के अनुसार और स्टैंडर्ड रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। I F R, I F R S के अनुसार, शेड्यूल 4 के अनुसार और स्टैंडर्ड फॉर्मेट के अनुसार कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो यहाँ पे किस किस ऑप्शन आपको चाहिए वहाँ यहाँ पे आप कैप्शन को बताएंगे, यहाँ पे आप वैल्यू को डिफाइन करते हैं और परसेंटेज को यहाँ पे आप दे सकते हैं और यहाँ पे यस करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आके आप रिपोर्ट को, बैलेंस शीट रिपोर्ट को देख सकते हैं। ये रहा बैलेंस शीट। इसी जैसे हमने यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस का रिपोर्ट भी दे सकते हैं, ले सकते हैं। Horizontal view, vertical view, configurable view. Horizontal view इस तरीके से आपको आएगा, debit credit balances, opening stock, closing stock, purchase, sales, expenses, income, सब कुछ यहाँ पे दिखेगा। ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, नेट प्रॉफिट कितना है और क्या है आपका लॉस, सब कुछ यहाँ से देख सकते हैं।
डेट रेंज के अनुसार देख सकते हैं। सो वर्टिकल फॉर्मेट तो इस तरीके से आएगा। ये जो वर्टिकल फॉर्मेट है, यहाँ पे trading account, opening stock, purchase, expense, gross profit, ये तो वर्टिकल व्यू है। पी एंड एल समरी भी यहाँ पे आप शो व्यू कर सकते हैं। अप्रैल में कितना है profit, gross profit, net profit कितना है, लॉस कितना है, सारे यहाँ से आप जान सकते हो। पी एंड एल समरी का डिटेल्ड व्यू भी अवेलेबल है, account level, second level, none करके। तो यहाँ पे मंथ वाइज अपने पी एंड एल को व्यू कर सकते हैं। इनकम एंड एक्सपेंडिचर रिपोर्ट इस तरीके से आएगा, डेबिट बैलेंस, क्रेडिट बैलेंस इस तरीके से आएगा। एंड पेमेंट एंड रिसिप्ट में इस तरीके से आएगा, cash in, cash out, debitor का कितना अमाउंट कैश इन हुआ है, क्रेडिटर का कितना अमाउंट कैश आउट हुआ है, एक्सपेंस कितना है, ड्यूटीज एंड टैक्सेस कितना कैश इन हुआ है, सारे यहाँ से आप जान सकते हो। ट्रायल बैलेंस का क्लोजिंग बैलेंसेस आपको दो तरीके से मिलेगा, बैलेंस ओनली, डिटेल रिपोर्ट। अगर बैलेंस ओनली में आप देखना है, इस तरीके से बैलेंस शो होता है, डेबिट क्रेडिट बैलेंसेस। सारे रिपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं Google sheet, Excel, PDF, HTML format में। डिटेल फॉर्मेट हम लेंगे, यहाँ पे मल्टीपल फिल्टरिंग अवेलेबल है, group of accounts, all accounts, selected account. अगर आप ऑल accounts लेंगे तो इस तरीके से आपको ट्रायल बैलेंस का debit credit opening closing balances आ जाएगा। यहाँ पे तो ओपनिंग एंड क्लोजिंग दोनों भी डेबिट क्रेडिट के साथ साथ ओपनिंग क्लोजिंग भी आ जाएगा। अकाउंट बुक्स का डे बुक रिपोर्ट इस तरीके से आपको मिलेगा। यह है डे बुक रिपोर्ट, एक दिन का सारा रिपोर्ट यहाँ पे मिलेगा। एक पर्टिकुलर डेट रेंज आपने देना है वहां पे, तो सारा डिटेल्स यहाँ पे डे बुक में शो हो गया। अकाउंट लेजर, कोई भी एक पर्टिकुलर लेजर का लेना है और मल्टीपल लेजर का लेना है और ग्रुप ऑफ लेजर का लेना है, तो सारा यहाँ पे आप देख सकते हो। इस तरीके से लेजर स्टेटमेंट आएगा। यहाँ से आप डायरेक्टली प्रिंट लेके पार्टी को मेल, ईमेल, व्हाट्सएप, एसएमएस कुछ भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से लेजर स्टेटमेंट्स यहाँ से आ जाएगा। मर्ज अकाउंट भी ले सकते हैं। कैश बुक, बैंक बुक ये भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। कैश बुक स्टेटमेंट देखना है तो कैश लेके आप देख सकते हैं कितना कैश रिसिप्ट हुआ है, कितना कैश पेमेंट हुआ है, यहाँ से देख सकते हैं। अकाउंट समरी में daily balances, daily summary, so यहाँ पे कैश, क्रेडिट, सेल, परचेस सबका बैलेंसेस यहाँ पे दिखेगा अकाउंट समरी में। Daily summary, monthly summary, consolidate summary, all account का कंसोलिडेट समरी भी इस तरीके से आएगा।
अगर आप ट्रांजैक्शन समरी को देखना है किसी एक अकाउंट का, ऑल अकाउंट का, ये भी हो जाएगा। Maximum minimum bank balances, cash balances को शो करना है, वो भी रिपोर्ट यहाँ से मिलेगा। कॉस्ट सेंटर को देखना है, कॉस्ट सेंटर रिपोर्ट को देखना है, डिटेल्ड व्यू पे देखना है तो डिटेल का रिपोर्ट इस तरीके से आएगा। Accounts डिपार्टमेंट का डेबिट बैलेंस कितना है, क्लोजिंग कितना है, एचआर डिपार्टमेंट का कितना है, परचेज डिपार्टमेंट का कितना है, सेल्स डिपार्टमेंट का कितना है, सारे यहाँ पे कॉस्ट सेंटर में आएगा। आउटस्टैंडिंग एनालिसिस भी आ जाएगा। अमाउंट रिसीवेबल आप देखना है, amount receivable report, bill receivable report, किसी एक पर्टिकुलर पार्टी का नहीं तो ऑल अकाउंट का हम ले सकते हैं। यहाँ पे किस किस पार्टी का अकाउंट पे ड्यू बिल है, बिल रिसीवेबल तो रेड में आ जाएगा, तो ड्यू डेट भी लास्ट में आएगा, कितना दिन हुआ है, सब कुछ यहाँ पे बिल रिसीवेबल में आएगा। अगर आप एजिंग देखना चाहेंगे तो ये एजिंग रिपोर्ट इस तरीके से मिलेगा, zero to thirty days, thirty one to sixty days, sixty one to ninety days, किस डेट रेंज में उस पर्टिकुलर डेज के अंदर कितना बिल ड्यू है, कितना पेंडिंग है, कौन सा पार्टी का है, वो भी यहाँ पे शो होता है। साथ साथ पेबल का भी इस, इसी तरीके से आपको रिपोर्ट आएगा। इंटरेस्ट कैलकुलेशन का रिपोर्ट यहाँ पे मिलेगा। अगर किसी particular one account, multiple account, group of account का इंटरेस्ट कैलकुलेशन रिपोर्ट आप यहाँ से ले सकते हो। अगर कोई भी लोन लिया दिया हुआ है और उसका Credit Limit एक्सीड हुआ है तो उनके लिए आप इंटरेस्ट चार्ज कर सकते हैं। Depreciation का चार्ट का रिपोर्ट भी यहाँ पे देख सकते हो, कंपनी एक्ट और इनकम टैक्स एक्ट। सो देखिए Depreciation कंप्यूटर के लिए कितनी Depreciation चार्ज हुआ है, रिटर्न डाउन वैल्यू कितना है, फाइनल वैल्यू कितना है, Depreciation कितना चार्ज हुआ है, फर्नीचर के लिए कितना है, ऑफिस इक्विपमेंट के लिए कितनी Depreciation हुआ है, कितनी परसेंटेज। सो इस तरीके से आपको Depreciation का रिपोर्ट आ जाएगा। यहाँ से आप डायरेक्टली F4 को प्रेस करके जेवी को पास कर सकते हो, जर्नल वाउचर अपने आप यहाँ से पास हो जाएगा। बैंक Reconciliation में देखिए शो ऑल एंट्रीज, अगर आपको बैंक Reconciliation करना है यहाँ से शो ऑल एंट्रीज को कर सकते हैं। F4 press करके यहाँ से क्लियरिंग डेट फुल वाउचर को आप क्लियर भी कर सकते हैं। F4 shortcut की। अनक्लियर्ड को देखना है, यहाँ से अनक्लियर्ड एंट्री को देख सकते हो। Reconciliation स्टेटमेंट भी इस तरीके से आपको आ जाएगा। बैंक बैलेंस में कितना है, एक्चुअल BUSY का बैलेंस क्या आ रहा है, बैंक बैलेंस में कितना है, bank balances as per ledger कितना है, cheque deposit but not cleared कितना है, चेक इशू नॉट क्लियर्ड कितना है, सारे यहाँ पे आपको आ जाएगा। साथ साथ माई Dashboard है, अगर आपको किसी एक पर्टिकुलर Dashboard क्रिएट करना है, कॉन्फ़िगर करना है रिपोर्टिंग के लिए, वो भी आप क्रिएट कर सकते हो।
स्टॉक स्टेटस यहाँ से दिखेगा, स्टॉक स्टेटस आप क्लोजिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक सब कुछ यहाँ से ले सकते हो। इन्वेंट्री बुक्स, इन्वेंट्री रजिस्टर में सेल्स रजिस्टर इस तरीके से आएगा, कितनी सेल हुआ है, किस पार्टी को हुआ है, किस बिल नंबर पे हुआ है, कितना क्वांटिटी हुआ है, सारे यहाँ से जान सकते हो। अगर आप इन्वेंट्री समरी में देखना है, यहाँ पे भी आपको क्रिटिकल लेवल का, आइटम का क्रिटिकल लेवल, मिनिमम लेवल कितना है आइटम का, वो जान सकते हो। रीऑर्डर करने के लिए कितना क्वांटिटी बाकी है वो भी देख सकते हो। मैक्सिमम लेवल देख सकते हो, अनमूव्ड आइटम्स देख सकते हो, नेगेटिव स्टॉक देख सकते हो। बहुत सारे रिपोर्ट्स यहाँ पे हम दिया हुआ है। एमआईएस, इसी तरह एमआईएस रिपोर्ट में कैश फ्लो देख सकते हो, अप्रैल मंथ में कितनी ओपनिंग है, कितनी इनफ्लो है, कितनी आउटफ्लो है, कितनी नेट फ्लो है, क्या बैलेंस है, मई मंथ में कितना है, ये भी आप यहाँ से जान सकते हो एमआईएस से। फंड फ्लो जान सकते हो, रेशियो एनालिसिस भी जान सकते हो, liquidity ratio, net profit ratio, return ratio, inventory turnover ratio, leverage ratio, सब कुछ यहाँ से आप जान सकते हो। बजट यूज कर रहे हो तो बजट, किस बजट का हेड का बजट एक्सीड हुआ है, ज्यादा हुआ है, किस बजट का यूज हमने नहीं किया है, ऑल हेड का हम देख सकते हैं यहाँ पे, किस पर्टिकुलर बजट के अमाउंट कौन सा मंथ पे कितना यूज हुआ है, क्या बजट अलोकेट किया था, क्या एक्सपेंस के लिए कितना यूज हुआ है, सारा यहाँ पे हम वेरिएंस रिपोर्ट को देख सकते हैं। Credit Limit का वेरिएंस भी देख सकते हैं, Credit Limit का वेरिएंस भी देख सकते हैं, प्रॉफिटेबिलिटी भी एनालाइज कर सकते हैं, bill wise profit, party wise profit, सब कुछ यहाँ पे आपको एनालाइज कर सकते हैं। मल्टी कंपनी रिजल्ट भी यहाँ से आपको आ जाएगा, टिक करेंगे यहाँ से मल्टीपल कंपनी है BUSY में, उसके बाद आप ट्रायल बैलेंस को देखना है, लेजर को देखना है, स्टॉक स्टेटस को देखना है, यहाँ से आप एनालाइज कर सकते हैं। सेल्स एनालिसिस, परचेज एनालिसिस सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। मैंने क्वेरी सिस्टम का बताया था, क्वेरी सिस्टम में कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आप कोई भी जीएसटी नंबर को सर्च करोगे तो उस जीएसटी नंबर किस बिल पे हमने पोस्ट किया है उस डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। Query on GST number, query on item price, query on bill price, query on transaction, query on master, कुछ भी आप यहाँ पे कर सकते हो। अगर पार्टी का मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल के सर्च करोगे, उस मोबाइल नंबर किस ट्रांजैक्शन पे यूज हुआ है, किस पार्टी के लिए हुआ है, हुआ है वो, वो डिटेल्स वहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरीके से बहुत सारे रिपोर्ट बहुत BUSY में एडवांस पॉपुलर रिपोर्ट दिया हुआ है, लेकिन इसके अलावा कोई भी रिपोर्ट आप खुद कस्टमाइज और कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉलमनार रिपोर्ट का प्रोविजन है, इसको लेके आप कस्टमाइज कर सकते हो। अकाउंट का रिलेटेड, इन्वेंटरी रिलेटेड कुछ भी रिपोर्ट चाहिए आपको यहाँ से कर सकते हो। आगे हम देखेंगे BUSY में ई इनवॉइसिंग कैसे काम होता है। इनवॉइसिंग और ई वे बिल दोनों एक पार्ट है। तो यहाँ पे अगर हम ई इनवॉइसिंग और ई वे बिल करना है BUSY से डायरेक्टली, तो यहाँ से आप पार्टी को लेंगे और यहाँ पे आप पार्टी के बाद यहाँ पे आइटम को डाल देंगे और देखिए यहाँ पे वैल्यू हम पचास हजार डाल देंगे और पचास फिफ्टी वन थाउजेंड।
सो यहाँ से एक विंडो ओपन हो जाएगा, ट्रांसपोर्टर डिटेल कंपलसरी हम व्हीकल नंबर को एंटर करना है यहाँ पे, और ई वे बिल चाहिए तो यहाँ पे ई वे बिल एनेबल, ई इनवॉइसिंग चाहिए, यहाँ पे ई इनवॉइसिंग एनेबल करना है, ई वे के लिए ई वे एनेबल करना है। सबसे पहले हम ई वे को देखेंगे। ऑटोमेटिक डिस्टेंस यहाँ से कैलकुलेट हो जाएगा सॉफ्टवेयर से ही, डायरेक्टली यहाँ पे डिस्टेंस आ जाएगा। इसके बाद सेव करेंगे, मैसेज आ जाएगा कि do you want to generate e way bill. Automatic है, ऑटोमेटिक वे से हम जनरेट कर सकते हैं। पॉसिबल एरर्स मतलब चेक, एरर चेकिंग टूल यहाँ से आपको आएगा और वो बताएगा कि कोई भी एरर है क्या नहीं है, वो बताएगा। उसके बाद आप जनरेट यहाँ से करोगे तो अपने आप सॉफ्टवेयर से ई वे बिल जनरेट हो जाएगा। जनरेट के बाद अगर प्रिंट लेना चाहते हैं तो यहाँ से प्रिंट आ, आ जाएगा। तो इस तरीके से as per the government decided template में ई वे प्रिंट हो जाएगा। अगर इसके बाद आपको प्रिंटिंग के बाद आपको आ, क्या करना है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल ई इनवॉइसिंग जनरेट करना है तो ई इनवॉइसिंग करना है कोई भी पार्टी के लिए, तो अगर आपको चाहिए तो यहाँ से इस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ई वे को एस करेंगे और सेव करेंगे। Do you want to generate e invoicing, do you want to generate e invoicing. यहाँ पे थ्री मेथड है, automatic JSON, plain Excel. JSON का मतलब मैनुअल मेथड है, जेसन एक्सपोर्ट करके आप मैनुअली पोर्टल पे अपलोड करना है, लेकिन ऑटोमेटिक से क्या होगा, सॉफ्टवेयर खुद आपको जनरेट करके देंगे। यहाँ से एरर चेकिंग टूल से देखना है कोई भी एरर है क्या नहीं है करके, उसके बाद हम जनरेट करेंगे तो अपने आप ई इनवॉइसिंग यहाँ से जनरेट हो जाएगा और अक्नॉलेजमेंट नंबर प्रिंट होगा। साथ साथ BUSY सॉफ्टवेयर से ई इनवॉइसिंग कॉपी प्रिंट हो जाएगा इस तरीके से। मान लीजिए BUSY से अगर आप इनवॉइस, BUSY का इनवॉइस प्रिंट करेंगे, वहां पे भी इनवॉइसिंग का सारा डिटेल्स प्रिंट होके आएगा। Invoicing number, invoicing QR code, सब कुछ यहाँ पे प्रिंट होके आ जाएगा। तो इस तरीके से आप invoicing and e way bill automatically कर सकते हैं। आगे हम देखेंगे BUSY सॉफ्टवेयर से कैसे हम बल्क में जनरेट कर सकते हैं ई वे और ई इनवॉइसिंग। जीएसटी मिसलेनियस यूटिलिटी में जाके यहाँ से जनरेट ई वे और इनवॉइसिंग करके है, यहाँ पे जाके ऑटोमेटिक मोड लेना है और लोड लिस्ट करेंगे और यहाँ पे हम ई वे करना है तो ई वे लेंगे और यहाँ पे सेल्स हम लेना है और यहाँ पे डेट डिफाइन करना है। तब कितना ट्रांजैक्शन हम किया हुआ है सारे यहाँ पे आएगा। वन बाय वन सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे सेलेक्ट ऑल करके यहाँ पे अपडेट, प्रिंटिंग और जनरेट तीनों हम कर सकते हैं। सो, यहाँ से हम जनरेट करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ से सारा इनवॉइस का ई वे बिल within the single click generate हो जाएगा। This is the beauty of the software. So अगर हम इनवॉइसिंग का बात करते हैं तो यहाँ पे भी क्या होगा, सिंगल क्लिक में मल्टीपल इनवॉइस का इनवॉइसिंग यहाँ से जनरेट हो जाएगा और प्रिंट भी हम कर सकते हैं। साथ साथ यहाँ पे ई वे बिल और इनवॉइसिंग का ऑडिट रिपोर्ट भी दिया हुआ है। ऑडिट रिपोर्ट में आप जान सकते हो किस बिल पे अगर आप ई वे जनरेट नहीं किया है और इनवॉइसिंग नहीं जनरेट किया है, वो आप यहाँ से जान सकते हैं। एक्चुअली वो एलिजिबिलिटी था उस बिल पे ई वे के लिए और इनवॉइसिंग के लिए, लेकिन आप भूल गया कि जनरेट करने के लिए भूल गया है, उसको आप ये ऑडिट रिपोर्ट से जान सकते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे एडवांस यूटिलिटी हम यहाँ पे जीएसटी का ई वे बिल एंड इनवॉइस में दिया है दिया है। इसके साथ साथ आगे हम देखेंगे जीएसटीआर वन कैसे फाइल करना है। अगर जीएसटीआर वन रिपोर्ट को फाइल करना है सॉफ्टवेयर से डायरेक्टली, तो यहाँ पे डिस्प्ले जीएसटी रिपोर्ट्स में आके जीएसटी रिटर्न में आके यहाँ से आप डायरेक्ट अपलोड कर सकते हो। डायरेक्ट अपलोड मतलब आपका डेटा यहाँ से डायरेक्टली डिपार्टमेंट पोर्टल में अपलोड हो जाएगा। जेसन का मतलब यहाँ से जेसन फाइल एक्सपोर्ट करना है, किस मंथ का चाहिए उस मंथ का डेट यहाँ पे डाल के, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मान लीजिए हमने थर्टीएथ फोर करके डाल दिया, स्टार्टिंग डेट एंडिंग डेट, और पाथ डिफाइन करना है किस पाथ पे जेसन फाइल एक्सपोर्ट होना है, और यहाँ से चेक एरर को देखना है किस सेक्शन में एरर है करके, कोई भी एरर नहीं है तब यहाँ से प्रोसीड करना है। तब क्या होगा, यहाँ पे एक जेसन फाइल जनरेट हो जाएगा। इस जेसन फाइल आप पोर्टल में अपलोड करके जीएसटी फाइलिंग कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास जीएसटी डायरेक्ट अपलोड करने के लिए भी सुविधा है, इसको यूज करके आपका काम और भी कम कर सकते हो। सो जीएसटीआर वन के साथ साथ जीएसटीआर थ्री बी भी हम यहाँ से जेसन को अपलोड कर सकते हैं। आगे हम देखेंगे जीएसटीआर समरी के बारे में। जीएसटीआर रिपोर्ट रिटर्न करने से पहले हम जीएसटीआर समरी को देखना है, तो वहां पे इनपुट जीएसटी कितनी है, आउटपुट जीएसटी कितने है, यह हम से हम यहाँ से समझ सकते हैं। जीएसटी रिपोर्ट, जीएसटी समरी यहाँ से हम देख सकते हैं इनपुट जीएसटी कितना है, आउटपुट जीएसटी कितना है और आरसीएम कितना है। सो यहाँ से F4 प्रेस करते हुए यहाँ से डायरेक्टली इनपुट आउटपुट एडजस्टमेंट कर सकते हैं। हम ये वाला रिपोर्ट को ओपन करेंगे, जीएसटी समरी F2, इनपुट जीएसटी कितना है, आउटपुट जीएसटी कितना है, opening balance, RCM, GST payable, यह है आरसीएम का एडजस्टमेंट। सारे यहाँ से हम समरी समरी को व्यू करके वैल्यूएशन मिसमैच को देखना है एक बार, ठीक लग रहा है तो यहाँ से F4 प्रेस करके इनपुट आउटपुट एडजस्टमेंट यहाँ से पोस्ट कर सकते हैं। तब क्या होगा, ऑटोमेटिकली एक जर्नल वाउचर पास हो जाएगा यहाँ से। देखिए डेबिट एंड क्रेडिट का सारे हेडर्स यहाँ पे ऑटो आ चुका है, हम कोई करने का जरूरत नहीं है, यहाँ से डायरेक्टली सेव करना है।
तो जर्नल वाउचर ऑटो पोस्ट हो जाएगा। दोबारा F4 प्रेस करके अगर गवर्नमेंट को पेमेंट करेंगे जीएसटी का तो यहाँ से रेगुलर जीएसटी पेमेंट को प्रेस करते हैं और यहाँ से पेमेंट हो जाएगा। ऑटोमेटिक जर्नल वाउचर यहाँ से पोस्ट हो जाएगा। और यहाँ पे डिफाइन भी कर सकते हैं कौन सा कितना सीजीएसटी अमाउंट, कितना एसजीएसटी अमाउंट ऑटो आ जाएगा। अगर कुछ मैनुअल करना है वो भी कर सकते हो। पेनाल्टी है, लेट भी है, चलन नंबर क्या है, सारे यहाँ से हम एंटर कर सकते हैं। तो ये है जीएसटी समरी के रिलेटेड। अगर जीएसटी समरी के हिसाब से आप input output adjustment, RCM payment, cross adjustment, TDS related payment सब कुछ आप यहाँ से कर सकते हो। आगे हम देखेंगे जीएसटी Reconciliation के बारे में। जीएसटी Reconciliation बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप BUSY से ट्रांजैक्शन से जीएसटी मिसलेनियस यूटिलिटी से डाउनलोड कर सकते हो। देखिए इस तरीके से ऑटो डाउनलोड सॉफ्टवेयर से ही हो जाएगा। डाउनलोड प्रेस करेंगे तब ऑटो डाउनलोड होगा। यहाँ से आप रिकनसाइल करने के लिए रिकनसाइल जीएसटीआर वन करके है। देखिए जीएसटीआर वन आप रिकनसाइल करने के लिए जीएसटीआर वन इस तरीके से व्यू कर सकते हो। ये देखिए ग्रीन में आ रहा है, ये तो मैच हो रहा है, रेड में आ रहा है, ये तो मैच नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे तो वैल्यू मैच हो रहा है, यहाँ पे तो मैच नहीं हो रहा है। तब इस तरीके से आप मिसमैच को फाइंड आउट कर सकते हैं GSTR two A two B reconciliation के साथ साथ। ये तो जीएसटीआर वन में हमने किया था। इसी तरह हम GSTR two A party wise reconciliation करना है तो यहाँ पे इस तरीके से आपको रिकनसिल कर सकते हैं। सारे डिटेल तो मैच हो रहा है, लेकिन सबसे पहले एंट्री है तो जीएसटीआर टू ए में वैल्यू नील है, BUSY में तो दस हजार तो वैल्यू हम शो किया है। तो इस तरीके से आपको मिसमैच यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। साथ साथ monthly ITC tagging, monthly ITC tagging as per two A two B आप कर सकते हो, पार्टी वाइज वाउचर वाइज। देखिए इस तरीके से मंथली आईटीसी टैगिंग आ जाएगा। यहाँ पे एफ फोर प्रेस करके monthly ITC tagging, monthly ITC का स्टेटस आप अपडेट कर सकते हो, whether it is claimed और इनएलिजिबल और not claimed, anything it may be. So इसका स्टेटस अपडेट हो जाएगा। साथ साथ अगर इसका स्टेटस आपको जीएसटी समरी में भी रिफ्लेक्ट होता है, अगर आप जीएसटी समरी यहाँ से लेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन है pick relevant ITC from monthly ITC tagging, इसको आप यस करके ओपन करते हैं तब क्या होगा, उस पर्टिकुलर मंथ का आईटीसी टैगिंग यहाँ पे दिखेगा। जीएसटी समरी थर्टीएथ फोर, तो यहाँ पे मंथली आईटीसी टैगिंग का वैल्यू यहाँ पे शो हो जाएगा।
तो इस तरीके से आपको जीएसटी समरी का भी ओवरव्यू मतलब रिपोर्ट सारे सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। साथ साथ two A two B reconciliation का काम भी आप यहाँ से अच्छे तरीके से कर सकते हैं। अब हम देखेंगे टीडीएस टीसीएस के रिलेटेड। टीडीएस टीसीएस के रिलेटेड भी BUSY में ऑटोमेटिक कैलकुलेट होता है। मान लीजिए एज पर द 194 क्यू सेक्शन के अनुसार कोई भी एक पार्टी से हम माल खरीद रहे हैं 50 लाख से ऊपर, दैट कंडीशन में क्या होगा, वहां पे 0.1 परसेंटेज का टीडीएस डिडक्ट होता है। तो यहाँ पे देखिए एक पार्टी है, एक पर्टिकुलर पार्टी से हम खरीद लिया है, यहाँ पे ऑटोमेटिक पांच परसेंट चार्ज हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि इस पार्टी का पैन नंबर नहीं है। अगर इस पार्टी का पैन नंबर नहीं है और इस पार्टी ने इनकम टैक्स फाइल नहीं किया है, तब क्या होगा, पांच परसेंट उनको चार्ज होगा। अब मैंने उनको स्टेटस अपडेट किया है, इनके पास इन, इनका स्टेटस अपडेट किया है कि इनकम टैक्स इन्होंने फाइल किया है। अभी दोबारा मैं इन सेम पार्टी के लिए और एक एंट्री चढ़ाऊंगा। यहाँ से इनका 50 लाख से ऊपर हमने उनको उनसे परचेज किया है। सो अगर इनके पास पैन नंबर है तो 0.1 परसेंटेज टीडीएस लगता है। इसी जैसे टीसीएस में भी हो जाएगा, टीसीएस सेल्स में लगता है, टीडीएस परचेस में लगता है। सॉफ्टवेयर अपने आप ऑटोमेटिक ये सब चीज कर लेंगे। तो इस तरीके से हम सारा काम सॉफ्टवेयर से कर सकते हैं। अगर हम जीएसटीआर और हम ई वे बिल और सारा अकाउंटिंग वर्क सब कुछ हम BUSY से आसानी से कर सकते हैं और इसको लेके आपका बिजनेस और अच्छे तरीके से हम रन कर सकते हैं। ये था आज का topic, easy accounting activities in Busy. Especially this webinar is made for accountants and uh, auditors etcetera. So आशा करता हूँ आज का इस webinar के माध्यम से इस सब्जेक्ट को लेके आपको काफी यूजफुल हुआ है करके। अगर आप इसको लेके कोई भी आपको सवाल पूछना है, कोई भी क्वेरी है आपका माइंड में, आप कभी भी हमारा कस्टमर केयर टीम से, हेल्प डेस्क टीम से कॉल करके आप क्वेरी पूछ सकते हो। तो इस आठ दो आठ दो आठ दो आठ दो आठ दो इस नंबर है हमारा five times eight two. This is the 24 into 7 help desk, and you can also write a mail to us support at the rate busy dot in. So we're always ready to support you. Thank you so much.